हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो आप सभी के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करेंगे 4 जनवरी की छह बड़ी भर्तियों के बारे में जो कि अलग अलग डिपार्टमेंट की तरफ से निकल के आई हुई हैं। इनमें से आपको रेलवे डिपार्टमेंट की वैकेंसी मिलेंगी, आंगनबाड़ी की वैकेंसी मिलेंगी, वाटर डिपार्टमेंट यानी जल विभाग की भर्तियाँ मिलेंगी, टीचर्स की वैकेंसी मिलेंगी और नगर निगम म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की भर्तियाँ भी देखने को मिलेंगी। कुछ डिपार्टमेंट की वैकेंसीज के लिए आपको किसी भी तरह का एग्जामिनेशन नहीं देना होगा, केवल और केवल मेरिट या इंटरव्यू के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। अगर सभी डिपार्टमेंट की वैकेंसियों को कंबाइंड करेंगे तो टोटल आपको छियालीस हज़ार से भी ज़्यादा नंबर ऑफ वैकेंसी देखने को मिलेंगी। अलग अलग पोस्टें देखने को मिलेंगी जिनके बारे में आगे बात करेंगे। अप्लीकेशन फॉर्म आपको प्रोवाइड कराया जाएगा, आप लोग आवेदन कर सकते हैं। आखिरी नंबर जो वैकेंसी है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, केवल इंटरव्यू के बेसिस पे आप लोग जो है तो टीचिंग job पा सकते हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे। दसवीं बारहवीं ग्रेजुएट पास है, किसी भी तरह का क्वालिफिकेशन आपके पास है तो आप सभी भर्तियों के लिए आवेदन कर पाएंगे। अठारह से लेकर पचपन साल का कोई भी कैंडिडेट इन भर्तियों के लिए आवेदन करेगा। ऑनलाइन तरीके से आपको एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करना है। सभी ऑल इंडिया लेवल की job है, यानी कि सभी भर्तियों के लिए आप भारत के किसी भी राज्य से आवेदन कर पाएंगे और मेल एंड फीमेल दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। वीडियो को आखिरी तक देखें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और आगे आने वाली वीडियो की अपडेट को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज की अपनी पहली नंबर वैकेंसी है ministry of women and child development यानी डब्ल्यूसीडी की तरफ से आई हुई। अधिक जानकारी के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। साथ ही आप लोग W W W dot Nokari Khabar dot com की वेबसाइट पे आके कंप्लीट इन्फॉर्मेशन को देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो इसके लिए आवेदन ऑलरेडी शुरू है। आने वाली चौबीस जनवरी दो हज़ार चौबीस तक आप लोग इन भर्तियों के लिए आवेदन कर पाएंगे। अप्लीकेशन फीस बिल्कुल फ्री होने वाला है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं। इसके बाद आपकी एज है जो कि अठारह से लेकर चालीस साल के बीच में होनी चाहिए। बात करते हैं टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की। इस अकेले डिपार्टमेंट के अंदर भारत के सभी राज्यों में धीरे धीरे करके साठ हज़ार से भी ज़्यादा पदों पर भर्तियां आने वाली हैं, जिनमें से मुख्यतः आपको आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता की और सहायिका के पदों पर भर्तियां देखने को मिलेंगी। इसके बाद हम बात करें एलिजिबिलिटी के बारे में तो दसवीं और बारहवीं पास कैंडिडेट इन भर्तियों के लिए आवेदन कर सकते हैं। ऑल इंडिया लेवल की job है, मेल एंड फीमेल दोनों आवेदन कर सकते हैं। आप नीचे आएंगे, सैलरी देख सकते हैं, बीस हज़ार रुपये तक की सैलरी आपको स्टार्टिंग की देखने को मिलेगी। सिलेक्शन आपका बिना किसी एग्जाम के केवल और केवल मेरिट के बेसिस पे होना है। साथ ही साथ आपके डॉक्यूमेंट्स भी वेरीफाई किए जाएंगे। अधिक जानकारी के लिए आप लोग जो है तो यहाँ पे देख सकते हैं, डाउनलोड नोटिफिकेशन का बटन है, डायरेक्ट आप लोग नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। अभी हम आते हैं दूसरी वैकेंसी के ऊपर।
आज की अपनी दूसरी वैकेंसी रेलवे की तरफ से है, आरआरसी रेलवे रिक्रूटमेंट सेल। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं रेलवे क्लर्क की बड़ी भर्ती होने जा रही है। W W W Nokari Khabar dot com website आपको ध्यान रखना है, गूगल पे आपको यही सेम चीज़ टाइप करनी होगी। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो इसके लिए आप आवेदन 15 जनवरी से लेकर आने वाली 15 फरवरी 2024 तक कर पाएंगे। इसके बाद एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस को पाँच सौ रुपये पे करने होंगे और S C S T P H candidate को दो सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस पे करना होगा। इसके बाद आपकी एज है जो कि एक एक दो हज़ार चौबीस से काउंट करी जाएगी, अठारह से लेकर चालीस साल के बीच में आपकी एज होनी चाहिए। इसके बाद यहाँ पे हम बात करते हैं, देख सकते हैं आप लोग टोटल वैकेंसीज की 6200 पदों पर ये भर्तियां हैं, जहाँ पे आपको सीनियर क्लर्क की, जूनियर क्लर्क की और टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड की पोस्टें देखने को मिलेंगी। देन हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी के बारे में, तो आप लोग अगर टेंथ पास हैं, ट्वेल्थ पास हैं या आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट है तो आप किसी भी पोस्ट वैकेंसीज के लिए आवेदन कर पाएंगे। सभी ऑल इंडिया लेवल की job है, मेल एंड फीमेल दोनों इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। इन हैंड में सैलरी की बात करें तो थर्टी थाउजेंड यानी कि तीस हज़ार रुपये आपको स्टार्टिंग में मिलेगा। ऑनलाइन एग्जाम, मेडिकल एग्जाम और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। कैसे आप लोग आवेदन करेंगे उसके बारे में यहाँ पे जानकारी दी गई है और नोटिफिकेशन के लिए आपको यहाँ पे आना होगा। आज की अपनी तीसरी बड़ी भर्ती निकल के आई है डी डबल ई यानी कि directorate of elementary education department की तरफ से। टीचर की बड़ी भर्तियां हैं। डेट्स यहाँ पे देख सकते हैं, दो जनवरी से लेकर दो फरवरी 2024 तक आप लोग आवेदन करेंगे। एप्लीकेशन फीस बिल्कुल फ्री है, निःशुल्क आप लोग इनके लिए आवेदन करेंगे। आपकी एज यहाँ पे देख सकते हैं कि अठारह से चालीस साल तक अलाउ करी गई है। यहाँ पे आपको पाँच हज़ार पाँच सौ पचास पदों पर भर्तियाँ मिलेंगी। टोटल आपको दो नोटिफिकेशन मिलेंगे। असिस्टेंट टीचर की वैकेंसी है, एक नोटिफिकेशन है लोअर प्राइमरी स्कूल का और एक नोटिफिकेशन है अपर प्राइमरी स्कूल का। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे एजुकेशन जो टीचर के लिए एलिजिबिलिटी होती है टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट बीएड वगैरह वही चाहिए होगा। ये भी ऑल इंडिया लेवल की job है, मेल एंड फीमेल दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट इन भर्तियों के लिए भी आवेदन कर पाएंगे। नोटिफिकेशन के बेसिस पे चौदह हज़ार रुपये से लेकर सत्तर हज़ार रुपये की सैलरी आपको मिलेगी। सिलेक्शन इसके अंदर आपका एग्जाम, इंटरव्यू, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बेसिस पे होने वाला है। हाउ टू अप्लाई का कंप्लीट प्रोसीजर है और इंपॉर्टेंट लिंक के सेक्शन पे आपको दोनों नोटिफिकेशन अलग अलग मिलेंगे। एलपी यानी कि लोअर प्राइमरी स्कूल नोटिफिकेशन यहाँ पे है और यूपी यानी कि अपर प्राइमरी स्कूल नोटिफिकेशन यहाँ पे है। क्लिक here पे क्लिक करके आप इसको देख सकते हैं। अभी हम बात करेंगे आज की अपनी चौथी बड़ी भर्ती के बारे में, तो देख सकते हैं डब्ल्यू आर डी यानी वाटर रिसोर्स डिपार्टमेंट की तरफ से वैकेंसियों के नोटिफिकेशन आउट किए गए हैं। डेट्स की बात करें तो बारह जनवरी 2024 से लेकर बारह फरवरी 2024 तक आप इन सभी भर्तियों के लिए आवेदन कर पाएंगे। इसके अंदर भी आपसे एक भी रुपए का एप्लीकेशन शुल्क नहीं लिया जाएगा, आप लोग बिल्कुल फ्री में आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे आपके एज के बारे में, तो एक एक दो से कम से कम 18 और अधिक से अधिक 38 साल आपकी उम्र होनी चाहिए। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें 621 यानी कि 621 पदों पर भर्तियां हैं। असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव की आपको पोस्टें मिलेंगी। टेन ट्वेल्थ ग्रेजुएट डिग्री वाले कैंडिडेट आवेदन करेंगे। ऑल इंडिया लेवल की जॉब मिलेगी। यहाँ पर भी मेल एंड फीमेल दोनों आवेदन करेंगे। उसके बाद सैलरी की बात करें तो 50 से लेकर एक लाख चालीस हज़ार रुपये तक की सैलरी आपको मिलेगी। बिना किसी एग्जाम के केवल और केवल इंटरव्यू के बेसिस पे आपको वाटर रिसोर्स डिपार्टमेंट के अंदर सिलेक्शन पाना होगा। इंपॉर्टेंट लिंक का सेक्शन है, उसके बाद आपको अप्लाई करने का और नोटिफिकेशन का सेक्शन दिया गया है। आप क्लिक here पे क्लिक करके नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज की अपनी जो पांचवी नंबर वैकेंसी है म्युनिसिपल कॉरपोरेशन यानी नगर निगम या नगर पालिका की तरफ से निकल के आई हुई है। देख सकते हैं राजकोट म्युनिसिपल कॉरपोरेशन, जहां पे आपको वायरमैन की पोस्टें मिलेंगी। 3800 नंबर वैकेंसी है और केवल और केवल कक्षा आठवीं पास वाले कैंडिडेट इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। मिनिमम की बात करें आपकी जो उम्र है वो 18 साल और अधिक से अधिक 42 ईयर तक अलाउ करी गई है। इसके अंदर भी एस सी एस टी के लिए 5 और ओबीसी के लिए 3 सालों की छूट मिल रही है। सैलरी आपको इनके रोल के हिसाब से ही मिलेगा, बिना किसी एग्जाम के केवल और केवल इंटरव्यू के आधार पे आपका सिलेक्शन होना है। डेट्स की बात करें तो 31 दिसंबर 2023 से आवेदन शुरू हैं, आने वाली 14 फरवरी 2024 तक आवेदन चलेंगे। नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है, ऑल इंडिया लेवल की जॉब है, जल्दी से जाके आप लोग आवेदन कर सकते हैं। आज की अपनी आखिरी और छठवीं नंबर जॉब वैकेंसी है केवीएस यानी केंद्रीय विद्यालय की तरफ से। इस वैकेंसी की भारी डिमांड है। देख सकते हैं केंद्रीय विद्यालय संगठन केवीएस, यहाँ पे आपको पीजीटी, टीजीटी, पीआरटी, नर्स की, एक्टिव टीचर की, स्पेशल एजुकेटर की, क्लर्क की, प्यून की और आखिरी में सुपरवाइजर की वैकेंसियाँ देखने को मिल रही हैं। साढ़े चौदह हज़ार के लगभग यहाँ पे आपको नंबर वैकेंसी मिल रही है। जॉब है टेंथ ट्वेल्थ और ग्रेजुएट के साथ बीएड है तो आप लोग आवेदन कर सकते हैं किसी भी पोस्ट वैकेंसी के लिए। 18 से 45 साल का कोई भी कैंडिडेट आवेदन करेगा। एस सी एस टी के लिए 5 और ओबीसी के लिए 3 सालों की छूट भी है। सैलरी आपको स्टार्टिंग का 25,000 के समथिंग यहाँ पे इन हैंड में मंथली का दिया जाएगा और बिना किसी एग्जाम के केवल और केवल इंटरव्यू के आधार पे आप सभी का सिलेक्शन होना है। 20 दिसंबर से लेकर 25 जनवरी 2024 तक आपको आवेदन करने का समय दिया गया है। आवेदन आपको ऑफलाइन करने होंगे। यहाँ से आप लोग नीचे आएंगे तो आपको ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म और साथ ही साथ नोटिफिकेशन प्रोवाइड कराया गया है, आप लोग इसको चेकआउट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं दी गई इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। अधिक जानकारी के लिए आप लोग आ सकते हैं Nokari Khabar डॉट कॉम की ऑफिशियल वेबसाइट में। गूगल पे भी आप लोग इसको टाइप कर सकते हैं और रोजाना ऐसी ही टॉप 10, टॉप 5, टॉप 6 जॉब की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको कहीं भी और भटकना ना पड़े, सारी इन्फॉर्मेशन एक ही जगह आपको मिल जाए। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।